HJ news की रिपोर्ट। ज़्यादा जानकारी के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।
ये फोटोज Pakistan के Hill Station Murray के एक मदरसे की हैं। देश में education system और पढ़ाई का हाल किसी से छिपा नहीं है। देश में 2 लाख से ज़्यादा स्कूल होने के बावजूद करीब 2 करोड़ बच्चे स्कूल तक नहीं पहुंच पा रहे हैं। स्कूल पहुंचने वाले ज़्यादातर बच्चे सिर्फ पेट भरने के लिए यहां का रुख कर रहे हैं। Islamabad से 30 किमी दूर स्थित Murray में ये Al Nawada madrassa मौजूद है। इसने साउथ एशियाई नेशन में education का एक वैकल्पिक सिस्टम तैयार कर लिया है। इस मदरसे में आने वाले बच्चों को यहाँ रहने के साथ ही 3 टाइम खाने और पढ़ाई की सुविधा मिलती है। Al Nawada मदरसे के Irfan Sher के मुताबिक यहाँ ज़्यादातर लोग अपने बच्चों को सिर्फ इसलिए स्कूल भेजते हैं क्योंकि वो उन्हें पेट भर खिला नहीं सकते। हालांकि देश के बाकी मदरसों की हालत अच्छी नहीं है। यहाँ प्राइवेट स्कूल्स, चैरिटेबल इंस्टीट्यूशंस और धार्मिक संस्थाएं सरकारी स्कूलों को मदद देकर 5 करोड़ बच्चों की ज़रूरतें पूरी करने में लगी हैं। पाक सरकार की 2016 की रिपोर्ट के मुताबिक देश भर में 2,20,000 स्कूल हैं, लेकिन इसके बावजूद 2 करोड़ से ज़्यादा बच्चे स्कूल का रुख तक नहीं कर पा रहे हैं। Education Consultancy के मुताबिक देश की सरकार स्कूलों की हालत सुधारने के लिए 2010 से हर साल एजुकेशन बजट 15% बढ़ा रही है।